नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। हरियाणा की राजनीति में आगामी वक्त में बड़े सियासी उलटफेर देखने को मिल सकते हैं। एक तरफ तमाम राजनीतिक दलों के नेताओं ने भूपेंद्र सिंह हुड्डा की अगुवाई में कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन कर लिया, तो दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी को भी बड़ा झटका लगा है। तो शाम से विधायिका और कांग्रेस पार्टी की दिग्गज नेत्री kiran chaudhary ने कांग्रेस पार्टी को टाटा बाय बाय कहकर भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया है। लेकिन अब हरियाणा में एक राज्यसभा चुनाव को लेकर kiran chaudhary फिर से टकराव की स्थिति में दिखाई दे रही हैं। kiran chaudhary के साथ साथ राज्यसभा सीट के लिए सुनीता दुग्गल, जो कि सिरसा की पूर्व सांसद हैं, और इसके साथ साथ यहां पर बंतो कटारिया, जो कि कुरुक्षेत्र से सांसद हैं, वो लगातार भारतीय जनता पार्टी के लिए आगामी राज्यसभा सीट के चुनाव के लिए मैदान में ताल ठोकती हुई नजर आ रही हैं। आपको बता दें कि BJP महिला चेहरे को चुनावी मैदान में उतारना चाहती है। एक राज्यसभा की सीट खाली हो चुकी है। deepender singh hooda, जो कि लोकसभा के नवनिर्वाचित सांसद चुने गए हैं, उनके लोकसभा सांसद चुने जाने के बाद अब हरियाणा में एक राज्यसभा सीट के लिए चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देने के लिए दुष्यंत सिंह चौटाला और इसके साथ साथ भूपेंद्र सिंह हुड्डा एक संयुक्त साझा रणनीति बनाने पर काम कर रहे हैं। देखना यह होगा कि कैसे क्या परिस्थितियां बन पाती हैं, लेकिन फिलहाल kiran chaudhary राज्यसभा सीट के लिए ताल ठोकती हुई नजर आ रही हैं। तो ऐसे में क्या हाल ही में कांग्रेस पार्टी से भारतीय जनता पार्टी का रुख करने वाली kiran chaudhary पर भारतीय जनता पार्टी हाईकमान अपना विश्वास दिखाएगी? क्या वाकई में हरियाणा में आगामी वक्त में होने वाली राज्यसभा सीट के चुनाव के लिए kiran chaudhary ही एक उपयुक्त यहां कैंडिडेट बन पाएंगी? क्योंकि जाट वोट बैंक को साधने की कोशिश भी kiran chaudhary के माध्यम से यहां भारतीय जनता पार्टी कर सकती है। मोहनलाल बड़ौली को भारतीय जनता पार्टी ने नया प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया है। ऐसे में जाट चेहरे को आगे करके कहीं ना कहीं हरियाणा में इस वक्त दिखाई दे रही एंटी इनकम्बेंसी को भारतीय जनता पार्टी खत्म करने का प्रयास करेगी। और ऐसे में यदि कांग्रेस पार्टी या विपक्ष की तरफ से एक साझा उम्मीदवार उतारा जाता है तो फिर मुश्किलें और भी ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आ सकती हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।